नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे E. V. Lucas का बहुत ही मज़ेदार निबंध On Finding Things, यानी चीज़ों के मिलने पर। जब कोई चीज़ अचानक से आपको कहीं पड़ी मिल जाती है तो कितनी खुशी होती है, वो यहाँ पर E. V. Lucas आपको बताएगा। After the passage of several years since I had picked up anything, last week I found successively a carriage key in Royal Hospital Road, a brooch in Church Street, Kennington, and sixpence in a third class compartment. तो after the passage of several years, यानी बहुत सारे साल गुजर जाने के बाद, since I had picked up anything, जब से मुझे कोई चीज़ मिली हो, मैंने कोई चीज़ पड़ी हुई उठाई हो, उसके बहुत साल बीत जाने पर, लास्ट वीक पिछले सप्ताह, I found मुझे मिला, सक्सेसिवली लगातार एक के बाद एक, अ कैरिएज की एक गाड़ी की चाबी, इन रॉयल हॉस्पिटल रोड। तो कहाँ पर मिली वो चाबी? रॉयल हॉस्पिटल रोड पर। ये सारी चीज़ें नोट करते जाइएगा क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि कैरिएज की उसको कहाँ मिली। A brooch in Church Street Kennington, और एक ब्रोच उसको मिला, वो कहाँ मिला? चर्च स्ट्रीट केनिंगस्टन में। एंड सिक्स पेंस, और, अ, सिक्स पेंस, अ, यानी सिक्का मिला छः पैसे का, in a third class compartment. तो थर्ड क्लास रेलवे के डिब्बे में उसको सिक्स पेंस मिले। तो ये सारी चीज़ें नोट कर लीजिएगा कि कौन सी चीज़ कहाँ मिली, मार्क कर लीजिएगा। It was as I stooped to pick up the sixpence when which had suddenly gleamed at me under the seat of the now empty carriage that I said to myself that finding things is one of the purest of earthly joys. Uh, तो it was as I stooped, यानी ये ऐसा हुआ कि जब मैं झुका, टू पिक अप उठाने के लिए, द सिक्स पेंस छह पैसे को, विच हैड सडनली ग्लीम्ड जो कि अचानक से दमके दिखाई दिए, एट मी मुझको, अंडर द सीट सीट के नीचे, of the now empty carriage, वो जो कैरिएज था यानी रेल का डिब्बा था वो अब बिल्कुल खाली था। तो अचानक से मुझे दिखा, that I said to myself, उस वक्त मैंने अपने आप से कहा, that finding things कि चीज़ों को पा लेना यानी पड़ी हुई चीज़ों का मिल जाना, is one of the purest earthly joys, संसार के सबसे ज़्यादा सुखद आनंदों में से एक है। यानी इस धरती पर जितने भी सबसे ज़्यादा प्योर, सबसे ज़्यादा पवित्र, अ, सबसे ज़्यादा शुद्ध जो आनंद हैं उनमें से एक है। यानी कुछ देना नहीं है आपको, सिर्फ चीज़ मिल गई है ना। गिफ्ट भी मिलता है आपको तो बदले में फिर आपको, मान लीजिए आपके बर्थडे पे आपको गिफ्ट मिला उस, तो सामने वाले के बर्थडे पे आपको भी तो देना पड़ेगा, लेकिन यहाँ आपको बदले में कुछ नहीं देना है। तो इसलिए ये क्या है, प्योरेस्ट ऑफ अर्थली जॉयज। और मैं आपसे क्यों कह रही थी कि ध्यान से देखिए, देखिए, एक बार क्वेश्चंस देख लीजिए इस, इस ऐसे पर आधारित जो क्वेश्चंस हैं, पहला क्वेश्चन देखिए, how is finding things one of the purest of earthly joys. पहला ही सवाल ये है कि चीज़ों को पा लेना किस तरीके से सबसे ज़्यादा शुद्ध सांसारिक खुशियों में से एक है, है ना। तो मैंने अभी आपको इसका जवाब बताया ना कि ये इसलिए ज़्यादा प्योर खुशी है कि इसके बदले हमको कुछ नहीं देना पड़ता, यानी गिफ्ट भी अगर हमको मिलता है तो हमको रिटर्न गिफ्ट देना पड़ता है, लेकिन आ, कोई चीज़ ऐसे ही पड़ी मिल जाए तो उसके बदले हमको कुछ नहीं देना पड़ता। एकदम अचानक से कुछ मिल गया, खुशी होती है। गिफ्ट की भी एक आपको एक्सपेक्टेशन होती है, आपका बर्थडे है तो आपको उम्मीद होती है कि भाई लोग आएंगे तो मेरे लिए गिफ्ट लेकर आएंगे, तो उनमें भी उस गिफ्ट को लेने में भी उतनी खुशी नहीं होती जितना कोई पड़ी हुई चीज़ मिल जाने पर होती है। तो इसलिए ये प्योरेस्ट अर्थली जॉयज में गिना जाता है। What is the special quality of finding things, यानी चीज़ों को पा लेने की स्पेशल क्वालिटी क्या होती है। तो ये अभी आप ऐसे को आगे पढ़ेंगे तो उसमें भी आएगा कि सडननेस होती है, यानी अचानक से आपको खुशी मिलती है, कोई एक्सपेक्टेशन नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, अचानक से आपको खुशी मिलती है, ये खास क्वालिटी है। फिर देखिए third question, how does a gift differ from finding a thing by oneself. तो ये क्वेश्चन भी आ गया, अभी मैंने आपको गिफ्ट के बारे में बताया था, ये अभी आप आगे पढ़ेंगे कि एक गिफ्ट का मिलना चीज़ों के पड़े हुए मिलने से कैसे अलग है। तो जो गिफ्ट मिलता है उसकी हमें उम्मीद होती है, गिफ्ट के बदले रिटर्न गिफ्ट देना होता है, है ना। तो अब जो चीज़ मिली है उसके बदले हमें कुछ नहीं देना है, और वो सडननेस होती है, अचानक से मिली हुई खुशी होती है जो ज़्यादा प्रोमिनेंट होती है, इसलिए गिफ्ट से अलग है चीज़ों को पा लेना। और फोर्थ क्वेश्चन देखिए, write a note on the prose style of E V Lucas with reference to the essay on finding things. यानी E. V. Lucas के प्रोज स्टाइल पर आपको एक नोट लिखना है और रेफरेंस किसका देना है, इसी निबंध का, On Finding Things का। तो किस तरीके से इंटरेस्टिंग वे में वो आपको चीज़ें बताता है, फनी वे में दिखाता है, ये आप देखेंगे, पूरा ऐसे पढ़ेंगे। तो इसलिए मैंने पहले आपको क्वेश्चंस डिस्कस कर दिए। अब चलिए वापस ऐसे पर चलते हैं। तो ये बात तो उसने अभी बता ही दी कि किस तरीके से प्योरेस्ट ऑफ अर्थली जॉयज में से ये एक है। एंड how rare, और कितना दुर्लभ, रेयर मतलब जो मुश्किल से ही कभी मिलता है। अब रोज रोज तो चीज़ें पड़ी हुई मिलती नहीं है आपको सड़क पर, रास्ते में, तो कितना रेयर है। I have in a lifetime that now and then appalls me by its length found almost nothing. यानी I have in a lifetime, मेरा जो जीवन काल है उसमें, now and then, that now and then appalls me. Now and then का मतलब होता है कभी कभी, अपॉल माने डराना होता है, बाय इट्स लेंथ इसकी लंबाई से, यानी मेरा जीवन काल काफ़ी लंबा है और इतना लंबा है कि कभी कभी मुझे डराता है। तो इट्स इतने लंबे जीवन काल में फाउंड ऑलमोस्ट नथिंग, तो लगभग मुझे कभी कुछ पड़ा हुआ मिला नहीं है। These three things last week, और ये जो तीन चीज़ें मिली मुझे पिछले हफ्ते, a brown paper packet when I was about seven.
उससे पहले जो उसको मिली थी चीज़ें उनके बारे में बता रहा है कि ये तीन चीज़ें तो उसने ऊपर पहले पैराग्राफ में जिक्र कर दिया पिछले हफ्ते जो मिली हैं। उससे पहले जो चीज़ें मिली हैं वो सात साल का जब था, अब ब्राउन पेपर पैकेट, तो एक कत्थई रंग का कागज़ का लिफाफा उसको मिला when I was about seven, जब मैं लगभग सात साल का था, कंटेनिंग एट पेनीज, और उस लिफाफे में आठ पेनीज थे, एंड वन हाफ पेनी, और एक आधा पैसा मतलब था। वहाँ के सिक्के हैं जैसे हमारे यहाँ भी होते हैं, आना पाई रुपया, आना पाई तो अब चलते नहीं, रुपया तो अभी भी चलता है, <clears throat> अठन्नी चवन्नी बंद हो गई हैं, तो ये उधर के सिक्के हैं इंग्लैंड के, तो ये मुझको मिले। On the grass in the New Forest, और न्यू फॉरेस्ट जगह है इंग्लैंड में, तो वहाँ घास में when I was about twenty, जब मैं लगभग बीस साल का था, अ हाफ डॉलर पीस, तो एक आधा डॉलर का मुझे सिक्का मिला। एंड एट ब्राइटन, और ब्राइटन में नॉट लॉन्ग आफ्टर, ज़्यादा बाद की बात नहीं है, a gold brooch of just sufficient value, एक मुझे सोने का ब्रोच मिला ऑफ जस्ट सफिशिएंट वैल्यू, यानी उसकी इतनी पर्याप्त मूल्य था टू मेक इट डिसेंट, कि ये ज़्यादा अच्छा लगे लगता, to take it to the police station, कि उसको पुलिस स्टेशन ले जाया जाए, यानी उसकी वैल्यू इतनी थी कि उठाकर अपनी जेब में ना रख लिया जाए बल्कि उसको पुलिस स्टेशन में ले जाके जमा किया जाए। From which a year later, यानी पुलिस स्टेशन में लेखक ने ले जाके दे दिया, और उस पुलिस स्टेशन से एक साल बाद no one having claimed it, एक साल के दौरान किसी ने उस पर दावा नहीं किया कि भैया ये हमारा है, तो क्या हुआ, it was return to me, ये ब्रॉच लेखक को लौटा दिया गया। These constitute nearly half a century's haul, तो ये सारी चीज़ें ही हैं जो उसको हाफ अ सेंचुरी, लगभग आधा शताब्दी जो कि उसका जीवन काल है उसमें आ, उसको मिली हैं। हॉल का मतलब गेन, तो जो लाभ हुआ है, जो फायदा मिला है इस आधे सेंचुरी में, पचास साल के जीवन काल में, यही सब चीज़ें हैं जो उसको पड़ी हुई मिली। I might add now and then perhaps a safety pin, pencil, some other trifle which no matter how well supplied with such articles one may be, cannot be acquired from nothing without a thrill. अब और वो आगे बताता है कि I might add now and then, तो कभी-कभी, अ, मैं और चीज़ें जोड़ सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ कि मुझे कभी-कभी और कुछ चीज़ें मिली, परहैप्स शायद अ सेफ्टी पिन, कोई सेफ्टी पिन पड़ी मिल गई, ये अक्सर मिल जाती हैं रास्ते में पड़ी हुई, पेंसिल पड़ी हुई मिल गई, सम अदर ट्रिफल, और कोई ऐसी ही छोटी मोटी चीज़ मिल गई, विच जो कि no matter how well supplied with, no matter कोई फ़र्क नहीं पड़ता, How well supplied with यानी कितना अच्छा खासा ये सप्लाई है, यानी इन चीज़ों का भंडार है व्यक्ति के पास। सच आर्टिकल्स ऐसी चीज़ों का वन में भी व्यक्ति के पास हो सकता है। यानी हमारे पास कितनी भी सेफ्टी पिन्स हों, लेकिन जब एक सेफ्टी पिन पड़ी मिल जाती है तो वो खुशी देती है, है ना। कितने भी हमारे पास पैसे हों, लेकिन दस का नोट एक पड़ा मिल जाए तो वो खुशी देता है, लेखक ये कहना चाहता है। Which no matter how well supplied with such articles one may be, cannot be acquired from nothing without a thrill. यानी इन चीज़ों को हम प्राप्त करने के बाद विदाउट थ्रिल नहीं रह सकते, यानी बिना रोमांच के, बिना खुशी के नहीं रह सकते जब हमें ये चीज़ें एक्वायर होती हैं, प्राप्त होती हैं। ब्लू स्काई डिविडेंड्स, हमें कैसा लगता है कि ये नीले आकाश से कोई आसमान से टपकती है ना चीज़ें, लोग कहते हैं कि ये कोई पैसा आसमान से थोड़ी बरस रहा है, तो ऐसा ही लगता है कि ये चीज़ें आसमान से टपकी हों। ब्लू स्काई, नीले आकाश से मिलने वाले डिविडेंड्स माने फायदे। शैल वी कॉल देम, क्या हम उनको ऐसा पुकार सकते हैं? फॉर मिस्टर रॉकफेलर, ये mister rock, even mister Rockefeller, ये बहुत बड़े आदमी हैं, इंग्लैंड के बहुत फेमस रहे हैं अपने जीवन काल में, दुनिया के आ, सबसे ज़्यादा धनवान लोगों में गिने जाते थे। आ, तो even Mister Rockefeller, I take it, would not have been unmoved had he instead of myself stumbled on that treasure between Stony Cross and Boldrewood. तो जो वहाँ के सबसे ज़्यादा धनवान व्यक्ति हैं इंग्लैंड के, मिस्टर रॉकफेलर, उनको भी अगर कोई चीज़ पड़ी मिल जाए, है ना, कहने का मतलब यह है लेखक का कि कोई कितना भी धनवान व्यक्ति हो, फिर भी अगर उसको कोई चीज़ यूँ ही पड़ी मिल जाती है तो बहुत खुशी मिलती है उसको। तो even Mister Rockefeller, I take it, मेरा ऐसा मानना है, would not have been unmoved, वो भी अनमूव्ड नहीं रहते, अनमूव्ड माने प्रभावित हुए बिना नहीं रहते, खुश हुए बिना नहीं रहते, हैड ही कि अगर उनको इंस्टेड ऑफ माई सेल्फ, मेरे बजाय, यानी मुझे ये चीज़ें मिली तो मुझे बहुत खुशी हुई, तो मेरे बजाय अगर मिस्टर रॉकफेलर को ये चीज़ें मिली होती तो वो भी खुश हुए बिना नहीं रहते। Stumbled on that treasure, stumbled on का मतलब होता है अचानक से मिल जाना, तो अचानक से अगर उनको मिल गया होता दैट ट्रेजर, वो खजाना, between Stony Cross and Boldrewood, तो ये दोनों जगहों के नाम हैं इंग्लैंड में, तो इन दो जगहों के बीच जो पड़ा हुआ मुझे ये खजाना मिला है, जो छोटी मोटी चीज़ें उन्होंने अभी बताई हैं ऊपर, तो अगर वो चीज़ें मिस्टर रॉकफेलर को भी मिली होती तो वो भी उतने ही खुश होते। आगे देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ, यहाँ आपको जो क्वेश्चन था ना गिफ्ट वाला, उसका आंसर मिलेगा। To be given such things is not a comparable experience. To be given यानी दिया जाना, सच थिंग्स ऐसी चीजों का, is not a comparable experience, वो तुलना करने के लायक अनुभव नहीं है।
With a gift intention consciousness preparation come in यानी विद अ गिफ्ट इंटेंशन जब उपहार के इरादे से, तोहफे के इरादे से कोई चीज़ दी जाती है तो कॉन्शियसनेस रहती है, यानी चेतना रहती है, सचेतन रहते हैं आप के भैया मिलनी है चीज़ प्रिपरेशन आपकी तैयारी होती है कम इन ये दोनों चीज़ें बीच में आ जाती हैं कॉन्शियसनेस आ जाती है प्रिपरेशन आ जाती है। To say nothing of obligation later और भैया कहना ही क्या ऑब्लिगेशन माने एहसान लेटर बाद में तो टू से नथिंग उसका तो कहना ही क्या, उसको ही तो बोलो ही मत। भाई कोई आपको गिफ्ट देता है तो उसका एहसान हो जाता है आपके ऊपर और आपको भी फिर वो एहसान तो चुकाना ही होता है। The event is also complicated and therefore shorn of its glory by the second person since the gift must be given. The event ये जो घटना होती है गिफ्ट देने की, उपहार देने की इज़ ऑल्सो कॉम्प्लिकेटेड वो जटिल भी होती है। एंड देयरफॉर और इसीलिए शॉर्न ऑफ़ इट्स ग्लोरी उसकी जो ग्लोरी है, उसकी जो चमक है, वो शॉर्न ऑफ़ माने गायब हो जाती है, उसमें कोई खुशी नहीं रहती, उसमें उतनी चमक नहीं रहती। बाय the second person दूसरे व्यक्ति के द्वारा since the gift must be given क्योंकि उपहार तो आपको देना होता है, यानी आपको उपहार तो दिया जाना है या फिर आपको बदले में उपहार देना होता है। बट सडनली लेकिन अचानक से ड्रॉपिंग वन साइज़ जब हमारी नज़र जाती है, अचानक से हमारी नज़र पड़ती है to be aware of a coin कि भैया एक सिक्का पड़ा है that is sheer rapture वो एकदम से रैप्चर माने खुशी और शीयर माने प्योर एकदम से विशुद्ध आनंद होता है, खुशी होती है। अभी तो उतना नहीं होता, जब हम छोटे थे बचपन में, अगर हमको कोई भैया ये पाँच पैसे का सिक्का मिल जाता था, वो वाकई में बड़ी खुशी होती थी। तो वो जो खुशी है उसको तो शब्दों में बयान नहीं कर सकते। Other things can be exciting too बहुत सारी दूसरी चीज़ें भी हैं जो कि एक्साइटिंग हो सकती हैं उत्तेजक हो सकती हैं, उत्साह से भरी हो सकती हैं but a coin is best लेकिन एक सिक्का जब पड़ा मिलता है, वो सबसे अच्छी चीज़ होती है। बिकॉज़ क्योंकि a coin is rarely identifiable by the loser क्योंकि जो सिक्का है, वो रेयरली माने मुश्किल से ही कभी आइडेंटिफाइएबल माने पहचाना जा सकता है बाय द लूजर खोने वाले के द्वारा। यानी कोई भी खोने वाला ये नहीं कह सकता कि ये मेरा सिक्का है। सारी चवन्नियाँ एक जैसी हैं, सारे एक रुपए के सिक्के एक जैसे हैं तो भाई कोई हमको एक रुपया का सिक्का पड़ा मिल गया तो कोई ये नहीं कह सकता कि ये मेरा सिक्का है, क्योंकि उस पर नाम तो लिखा नहीं है, सारे सिक्के एक जैसे होते हैं, आइडेंटिफाइएबल है नहीं, है ना। अंगूठी है किसी की या कोई और चीज़ है है ना, जूते हैं किसी के, चप्पल हैं, वो तुरंत पहचान लेगा कि ये मेरी चप्पल है, तुमने चुराई है। लेकिन सिक्का नहीं आइडेंटिफाइएबल है। Moreover I am naturally confining myself to those things the ownership of which could not possibly be traced. Moreover, इसके अलावा I am naturally confining, मैं स्वभावतः मतलब स्वाभाविक रूप से कन्फाइनिंग माने सीमित किए हुए हूँ my self अपने आप को, मैं मतलब मैं केवल उन चीज़ों की बात कर रहा हूँ, टू those things उन चीज़ों की, द ओनरशिप यानी मालिकाना हक, ऑफ which जिन चीज़ों का, could not possibly be traced संभवतः ट्रेस नहीं किया जा सकता, पता नहीं लगाया जा सकता कि वो चीज़ें किसकी हैं। To find things which have to be surrendered is as impure a joy as the world contains and no theme for this pen. To find things ऐसी चीज़ों को पा लेना, which have to be surrendered जिनको कि दिया जाना है, जमा करना पड़े, is as impure a joy वो बड़ा अशुद्ध एक आनंद है, एज द वर्ल्ड कंटेन्स जो कि संसार में है, यानी संसार में जितने अशुद्ध आनंद हो सकते हैं उतना ही अशुद्ध आनंद ये है कि भैया चीज़ मिल गई और वो आपको वापस करनी है। And no theme for this pen, और मैं जिस पेन से लिख रहा हूँ उसके लिए ये कोई विषय वस्तु नहीं है, मेरे पेन के लिए वो चीज़ विषय वस्तु नहीं है, यानी मेरे पेन की विषय वस्तु वो चीज़ है जिसको बस उठा के रख लेना है, वापस नहीं करना है। द स्पेशल क्वालिटी, खास विशेषता, of the act of finding something, यानी कोई चीज पा लेने की प्रक्रिया की, विद इट्स कंसिक्वेंट एक्सेलरेशन, यानी कंसिक्वेंट माने परिणाम स्वरूप, एक्सेलरेशन माने खुशी, तो उसके परिणाम स्वरूप जो खुशी मिलती है, is half unexpectedness and half separateness. एक तो होती है उसकी अनएक्सपेक्टेडनेस कि आप बिना उम्मीद के मिल जाती है, हम सोच भी नहीं रहते हैं कि हमें कोई चीज़ मिलेगी और वो मिल जाती है, एंड हाफ सेपरेटनेस और अलगाव, यानी जो इसकी है वो चीज़ वो उससे अलग हो गया, अब हमको उसका उससे कोई लेना देना नहीं है, तो वो चीज़ उससे अलग हो गई। देयर बीइंग नो वार्निंग, कोई हमको चेतावनी नहीं मिलती, पहले से बताया नहीं जाता कि ये चीज़ मिलने वाली है। And the article coming to you, और वो चीज़ आपके पास आ रही होती है बाय चांस, इत्तेफाकन, संयोगवश आ रही होती है। No one is to be thanked, हमें किसी को धन्यवाद भी नहीं देना है उस चीज़ के लिए, शुक्रिया भी अदा नहीं करना है। No one to be owed anything, और ना ही हम किसी के ऋणी हो रहे हैं, ना हम किसी के कर्जदार हो रहे हैं कि भैया उसकी हमारे ऊपर ये कर्ज है।
In short, you have achieved the greatest human triumph. You have got something for nothing. In short, संक्षेप में अगर कहें तो you have achieved, तुमने प्राप्त कर लिया है, द ग्रेटेस्ट, महानतम, ह्यूमन ट्रायम्फ, इंसानी विजय, यानी एक मनुष्य जितनी बड़ी विजय प्राप्त कर सकता है वो सबसे महानतम विजय आपने प्राप्त कर ली है। You have got, आपने प्राप्त कर लिया है, समथिंग, कोई चीज, फॉर नथिंग, बिना कुछ दिए। That is the true idea, ये ही सच्चा विचार है। The nothing must be absolute, वो जो नथिंग है यानी कुछ भी न देना, बिना किसी चीज, बिना कोई कीमत चुकाए जो आपने प्राप्त किया, तो वो नथिंग मस्ट बी एब्सोल्यूट, वो पूर्णतः होना चाहिए। One must never have looked, never have had any finding intention और इवन होप। तो one must never have looked यानी व्यक्ति कभी तलाश में ना रहा हो, never have had any finding intention, और ना ही कभी कुछ पाने की उसकी, उसका इरादा रहा हो, और इवन होप, और यहाँ तक कि उम्मीद भी ना रही हो और अचानक से जो कोई चीज़ मिल जाए। To look for things is to change the whole theory, यानी टू लुक फॉर, अगर आप तलाश करते हैं कि भैया कहीं कोई चीज़ पड़ी हुई मिल जाए, आप निगाहें गड़ा गड़ा के सड़क पे देख रहे हैं, चारों तरफ देख रहे हैं, कहीं कोई चीज़ पड़ी मिल जाए, तो उससे क्या होता है, टू लुक फॉर का मतलब तलाश करना, ढूंढना, थिंग्स चीज़ों को, is to change the whole theory, उससे ये पूरा सिद्धांत ही बदल जाता है, है ना। अब तो अब आपकी इच्छा जागृत हो गई, अब आपको उम्मीद हो गई कि सड़क पे कहीं ना कहीं कुछ तो पड़ा मिलेगा। आप रोज सुबह सुबह वॉक करने जा रहे हैं, टहलने जा रहे हैं, शाम को भी जा रहे हैं कि कहीं तो कुछ पड़ा मिल जाए, तो वो थियरी बदल जाती है। To rob it of its divine suddenness, अब टू रॉब माने छीन लिया जाता है, इट इससे, ऑफ इट्स डिवाइन, इसका जो दैवीय सडननेस है, सडननेस मतलब अचानक से होने वाली बात है, तो वो सडननेस इससे गायब हो जाती है जब आप चीजों को तलाश करने लगते हैं। टू बिकम एंक्शस, आप चिंतित हो जाते हैं, इवन एवेरिशियस, यहाँ तक कि लालची हो जाते हैं। To partake of the nature of the rag picker, to partake यानी आप शामिल हो जाते हैं, ऑफ द नेचर उस प्रकृति में, उस स्वभाव में, ऑफ द रैग पिकर जो कि कूड़ा बीनने वालों का है। द शिफोनियर, ये भी कूड़ा बीनने वालों के लिए एक शब्द आता है। तो आप उनकी संगत में, उनकी ग्रुप में, मान लीजिए उनकी जात में, पात में शामिल हो जाते हैं अगर आप चीज़ों को तलाश करते हैं।
और those strange man या फिर उन विचित्र लोगों की पंगत में आप शामिल हो जाते हैं that one notices, जो व्यक्ति को दिखाई देते हैं वॉकिंग, चलते हुए, विद बेंट हेड्स, सिर झुकाकर, यानी हर वक्त सड़क में अपनी आँखें गड़ाए, सिर झुकाए जो चलते हैं, अलोंग the शोर, यानी समुद्र के किनारे, आफ्टर अ स्टॉर्म, तूफान के बाद, क्योंकि तूफान में जब समुद्री तूफान आता है तो अंदर से बहुत सारी चीज़ें वो अपने साथ लेकर आता है, तो कुछ लोग उस तूफान के बाद समुद्र के किनारे आँखें गड़ाए घूमते हैं कि कहीं कुछ तो मिल जाए, तो उन्हीं की जमात में आप शामिल हो जाते हैं। Nonetheless, that was a great moment. Uh, once in the island of Coll, when after two hours systematic searching, I found the plover's nest. Nonetheless, uh, इसके बावजूद that was the a great moment, वो एक बड़ा महान पल था। वंस, एक बार, in the island of Coll, यानी कोल द्वीप में, when after two hours systematic searching, जब दो घंटे की लगातार तलाश के बाद I found, मुझे मिला the plovers nest. Plover यानी एक चिड़िया का घोंसला जिसके के अंडे खाए जाते हैं, टेस्टी माने जाते हैं, मैं हम तो नहीं खाते लेकिन जो लोग खाते हैं उनके लिए प्लोवर के जो अंडे हैं बहुत टेस्टी होते हैं। तो मुझे वो जो घोंसला मिला वो मतलब बहुत बड़ी मेरे लिए अचीवमेंट था। Finding things is at once so rare and pure a joy that to trifle with it is peculiarly heartless. Finding things, चीज़ों को पा लेना, is at once यानी एक साथ, सो रेयर इतना दुर्लभ है, एंड प्योर और इतना विशुद्ध है, अ जॉय आनंद, ये जो आनंद है इतना दुर्लभ और विशुद्ध है, दैट के to trifle with it, trifle माने छोटापन करना, गुस्ताखी करना इसके साथ, is पिक्यूलियरली हार्टलेस, बड़ा हृदयहीन है, यानी बड़ी दुष्टता होगी अगर आप इस आनंद के साथ छुटपना करें। Yet are there people so wantonly in need of sport as to do so. Yet फिर भी, are there people बहुत सारे लोग हैं ऐसे, सो वॉन्टनली यानी इतना गिरे हुए तरीके से, इन नीड आवश्यकता में होते हैं, ऑफ स्पोर्ट खेलने की, एज टू do so कि वो ऐसा करते हैं, यानी इस अनुभव के साथ, इस फीलिंग के साथ भी वो खिलवाड़ करते हैं। कुछ लोग इतने दुष्ट होते हैं।
एवरीवन नोज, हर कोई जानता है, ऑफ the purse, के एक बटुआ लेड ऑन the path, रास्ते पर रख दिया जाता है। यानी ये खिलवाड़ करने के तरीके हैं, कुछ लोग जानबूझकर एक बटुआ रख देते हैं रास्ते पर और पेवमेंट या खड़ंजे पर, सड़क पर, बिसाइड अ फेंस, उसकी चार दीवारी के पास में, बिसाइड माने पास में, करीब, और फेंस होता है जो बाड़ लगी होती है, चार दीवारी होती है, आ, जैसे तारों का कटीले तार लगे होते हैं, कहीं कहीं जाली लगी होती है, तो वो फेंस कहलाती है। तो आपने देखा होगा फुटपाथ के आसपास लगी होती है, तो उसके पास में एक बटुआ रख देते हैं, विच जो कि as the excited passer by stoops to pick it up, यानी बड़ा उत्तेजित होकर वहाँ से कोई गुजरने वाला झुकता है इसको उठाने के लिए। यानी किसी को दिखा बटुआ कि भैया कोई बटुआ पड़ा है, चलो इसको उठा लेते हैं सड़क किनारे, इज ट्विस्ड, तो उसको क्या है एकदम झटका लगता है थ्रू the पेलिंग्स, पेलिंग्स मतलब वही जो बाढ़ है, कटघरा है, उससे बाय इट्स एडिहरेंट स्ट्रिंग, यानी उससे जुड़ी हुई, एडिहरेंट माने जुड़ी हुई, स्ट्रिंग माने जो धागा होता है, जो रस्सी होती है बटुए की जुड़ी हुई, उसे एकदम झटका लगता है। देयर इज ऑल्सो, और फिर जिन्होंने ये काम किया है, वहाँ बटुआ रखा है, वो फिर जोर जोर से हँसते हैं, उसका मजाक बनाते हैं, अरे देखो देखो <laughs> कैसा आदमी है, बटुआ उठा रहा था, देखो झटका लग गया इसको। There is also the shilling attach to a thread, ये भी एक खेल है जो बहुत बार लोग खेलते हैं कि एक शिलिंग, ये तो इंग्लैंड का सिक्का है, हमारे यहाँ भी जैसे एक रुपये का सिक्का, दो रुपये का सिक्का, अभी तो उनकी ज़्यादा कीमत नहीं है, अभी तो कोई अगर ऐसा खेल खेलेगा तो सौ रुपये का नोट के साथ खेलेगा कम से कम। तो there is also the shilling attach to a thread, तो ये भी एक खेल है कि एक शिलिंग जो सिक्का है वो एक धागे में अटैच कर दिया जाता है, बाँध दिया जाता है, which can be dropped in, जिसको कि गिरा दिया जाता है कहाँ, द स्ट्रीट, गली में, and instantly pulled up again, और जैसे ही कोई उसको उठाने के लिए झुकता है वापस एकदम से खींच लिया जाता है। Setting every eye at a pavement scrutiny, और हर किसी की नज़र उस खड़ंजे पर तलाश करने में लग जाती है, स्क्रूटनी करने में। यानी किसी को एक बार ऐसा अगर सिक्का दिख गया तो बार बार आदमी स्क्रूटनी करता है, झांकता है, निरीक्षण करता है कि खड़ंजे पे कहीं कोई सिक्का तो नहीं पड़ा हुआ है। Could there be lower tricks, क्या इससे भी नीचे दर्जे की चालें हो सकती हैं? लोअर माने नीचे दर्जे की, ट्रिक्स माने चालें, इससे भी नीचे दर्जे की चालें हो सकती हैं क्या? I fear सो, हाँ मुझे लगता है कि हो सकती हैं, because some years एगो, क्योंकि कुछ साल पहले, in the great days of a rendezvous of Bohemians in the Strand known as the Marble Halls, कि काफ़ी लंबा सेंटेंस है, चले पूरा पढ़ लेते हैं। A wicked wag I have been told once nailed a bad but plausible sovereign to the floor and waited events. तो क्या हुआ, एक घटना वो बता रहे हैं कि I fear so because some years है, कुछ साल पहले, इन द ग्रेट डेज, जो जो महान दिन थे, of a rendezvous of Bohemians. Bohemians होते हैं वो लोग, आर्टिस्ट लोग होते हैं या कलाकार लोग होते हैं जो कि कहीं भी घूमते फिरते रहते हैं तो और कहीं भी मिल जाते हैं, कहीं भी मीटिंग कर लेते हैं। तो जो ये रेंडेवू है ये मीटिंग प्लेस है। तो जब ये घूमंतु लोग मिला करते थे इन द स्ट्रैंड, उस जगह पर, स्ट्रैंड एक बिजी स्ट्रीट है लंदन की, known as the Marble Halls, जिसको कहा जाता है मार्बल हॉल्स। तो वहाँ पर अ विकेड वैग, तो एक विकेड माने दुष्ट और वैग माने एक ऐसा आदमी जिसको मजाक करने की आदत होती है, तो एक ऐसा दुष्ट मजाकिया, I have been told, मुझे ऐसा बताया गया है, वंस एक बार, नेल्ड उसने कील से यानी चोबे से गाड़ दिया, अ बैड एक खराब यानी खोटा सिक्का जो होता है, बट प्लॉजिबल लेकिन विश्वसनीय, यानी देखने में वो खोटा सिक्का नहीं लग रहा था लेकिन था खोटा सिक्का, तो उसको एक कील से गाड़ दिया। सॉवरेन, सिक्का क्या था, सॉवरेन, ये भी सिक्के का नाम है। टू द फ्लोर, फर्श पर गाड़ दिया उसको, एंड वेटेड, और फिर इंतजार किया इवेंट्स, घटनाओं का, यानी हर कोई उस सिक्के को, सॉवरेन को उठाने के लिए झुकता था, जमीन पर पड़ा दिखता था वो सिक्का और गढ़ा हुआ था कील से। In the case of the purse and string the buts are few and far between, यानी जहाँ तक जो केस है, मामला है, ऑफ द पर्स बटुए का, एंड द स्ट्रिंग और डोरी का, द बट्स तो यहाँ पर जो शिकार हैं यानी उस बटुए को उठाने वाले लोग हैं, आर फ्यू वो बहुत कम होते हैं, एंड फार बिटवीन यानी यदा कदा होते हैं, एक आया फिर काफ़ी समय के बाद दूसरा आया, तो यदा कदा होते हैं। And there is usually only a small audience, और प्रायः केवल स्मॉल ऑडियंस ही होती है, यानी थोड़े से ही लोग होते हैं उनको देखने वाले। टू रिजॉइस माने मज़े लेने वाले, इन their discomfiture उनकी परेशानी में, जब वो बटुआ उठाते हैं और उनको परेशानी होती है, झटका लगता है, तो उसको देखकर मज़े लेने वाले लोग कम ही होते हैं। But the denouement, denouement end होता है, तो लेकिन जो अंत है ऑफ द क्रूअल कॉमेडी, इस दुष्टता से भरे हुए मजाक का, at the Marble Halls, Marble Halls में, of which acquisitiveness and cunning were the warp and woof. काफ़ी लंबा सेंटेंस है और काफ़ी डिफिकल्ट भी होगा आपके लिए।
तो वहाँ से शुरू हुआ एक बार पूरा पढ़ देती हूँ सेंटेंस को, फिर देखिए। Of which acquisitiveness and cunning were the warp and woof was only too bitterly public अच्छा यहाँ फुल स्टॉप लग गया, चलिए खत्म हो गया। मुझे लगा नीचे तक जा रहा सेंटेंस तो ये जो कॉमेडी है, उसका डेनोमा, उसका अंत, इस क्रूअल कॉमेडी का, इस दुष्टता से भरे मज़ाक का at the marble house of which जिसके के एक्विजिटिवनेस एक्विजिटिवनेस होती है पा लेने की इच्छा, और कनिंग माने शरारत। Were the warp and woof वो ताना बाना है। जब कोई कपड़ा बुना जाता है तो एक तो जो धागा होता है वो ऐसे ऐसे होता है, ऊपर से नीचे की ओर, और दूसरा धागा ऐसे होता है दाएँ से बाएँ, है ना, ऐसे करके। तो इसको कहते हैं वार्प एंड वूफ, ताना और बाना। तो अब दो चीजें हैं जो यहाँ इस मजाक में, इस दुष्टता से भरे हुई मजाक में काम करती हैं। तो एक तो है पा लेने की इच्छा और दूसरी है शरारत। तो एक व्यक्ति की तो एक्विजिटिवनेस है, पाने की इच्छा है जो उसको उठाता है सिक्के को, और दूसरी तरफ दूसरे व्यक्ति की शरारत है। तो ये ताना बाना है। Was only too bitterly public, तो ये बहुत कड़वाहट के साथ पब्लिक को दिखाई देता है, आम जनता को, क्योंकि वहाँ बहुत भीड़ होती है, बहुत सारे लोग होते हैं, तो सबको दिखाई देता है, है ना। और दूसरे जो केसेस हैं उनमें तो बहुत कम ही लोग होते हैं देखने वाले, मजे लेने वाले, लेकिन यहाँ बहुत ज्यादा लोग होते हैं। I am told such a human resourcefulness in guile that very few of those who saw the coin and marked it down as their own went for it right away, because had they done so, to the action might have been noticed and the booty claimed. Uh, तो देखिए ये क्या कह रहा है सेंटेंस। I am told, मुझे बताया जाता है, सच अ ह्यूमन रिसोर्सफुलनेस, सच माने ऐसी, सच uh, इज ऐसी है, ह्यूमन इंसानी, रिसोर्सफुलनेस माने पहुँच, है ना। कोई व्यक्ति होता है ना जिसकी बहुत ज़्यादा पकड़ होती है, बहुत ज़्यादा पहुँच होती है, तो बहुत ज़्यादा पकड़ है इंसान की इन गाइल माने धोखा देने में। आ, सभी जो जिन्होंने वो सिक्का वहाँ पर कील के साथ ठोका है वो भी धोखा देने में माहिर हैं, और जो उस सिक्के को उठाकर ले जाना चाहते हैं, उठाना चाहते हैं, वो भी धोखा देने में माहिर हैं, वो भी लोगों को धोखा देना चाहते हैं, चुपचाप से उठो, उसको उठाना चाहते हैं, किसी को पता ना चले। तो कि ऐसी रिसोर्सफुलनेस है इन गायल, धोखा देने में लोगों की ऐसी पकड़ है, दैट के वेरी फ्यू, बहुत कम लोग, ऑफ those उनमें से, हु सॉ the coin जिन्होंने उस सिक्के को देखा, एंड मार्क्ड it down और उसको मान लिया, एज their own अपना, है ना। जब भी कोई लावारिस चीज ऐसी पड़ी देखते हैं तो उसे हम अपना मान लेते हैं, भैया हमारी है, धरती माता पे पाई पाई चीज, तो ऐसा कुछ बच्चे बोलते हैं कि भैया हमें तो धरती पे पड़ी हुई मिली है तो ये हमारी हो गई। तो marked it down as their own, उन्होंने मान लिया अपना। Went for it right away, तो उसको लेने गए ठीक तुरंत नहीं गए, क्योंकि वेरी फ्यू बोला है ना, बहुत कम लोग ऐसे थे। Very few of those who saw, यानी बहुत कम लोग जिन्होंने इसको देखा और तुरंत लेने गए हों, ऐसे बहुत कम लोग थे। Because क्यों थे, तुरंत क्यों नहीं लेने जाते थे? Because had they done so, क्योंकि अगर वो ऐसा करते, तुरंत उस सिक्के को उठाने जाते, the action might have been noticed, तो उनका ये काम देख लिया जाता। एंड द बूटी क्लेम्ड, और ये जो बूटी है, बूटी माने होता है लूट का माल, क्लेम्ड कोई दूसरा व्यक्ति भी उस पर अपना दावा कर सकता था, दिख जाता सिक्का दूसरे को कि भैया ये तो हमारा सिक्का है, तो तुरंत नहीं लेने गए। इंस्टेड, बजाय इसके उन्होंने क्या किया, the discoverer यानी जिसने वो सिक्का देखा, वुड लुक स्विफ्टली, वो बहुत तेजी से देखता था, एंड स्टेल्थिली, स्टेल्थिली माने चुपचाप देखता था, राउंड चारों ओर, एंड then gradually, और फिर धीरे धीरे, एंड विद एवरी अफेक्टेशन, और पूरा अफेक्शन तो होता है प्यार और अफेक्टेशन होती है बनावट, पूरी बनावट के साथ ऑफ नॉन कैलेंस। नॉन कैलेंस क्या होती है कि भैया हमें इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, है ना, उदासीनता नॉन कैलेंस होती है। तो बिल्कुल उदासीनता का दिखावा करते हुए, which to those in secret watching from the corners of their wicked eyes was so funny as to be an agony. और उनकी ये जो उदासीनता का दिखावा है, which to those, उन लोगों के लिए, इन द सीक्रेट, जो कि छुपे हुए होते थे, वॉचिंग देख रहे होते थे, फ्रॉम द कॉर्नर्स, कोनों से, ऑफ their wicked eyes, अपनी दुष्ट आँखों के कोनों से, वॉज सो फनी, इतना मजाकिया होता था, एज टू बी एगनी, कि वो बड़ा दुखद हो जाता था, बहुत ज्यादा मजाक से भरा हुआ होता था। तो अब जो देखने वाला बंदा, ये तो आ गया ब्रैकेट में, अब बात उसकी हो रही थी जिसने वो कॉइन देखी और दिखावा ये किया कि उस कॉइन में उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो वो बंदा he would get nearer and nearer, तो वो बंदा पास और पास जाता था उस सिक्के के, अनटिल, जब तक कि he was able at last, वो अंततः कामयाब नहीं हो जाता था, to place one foot on it, अपना एक पैर उस सिक्के के ऊपर रखने में, यानी घूमता फिरता चलता फिरता उस इतने पास चला जाता कि उसके ऊपर अपना एक पैर रख देता।
This accomplished, ये होने के बाद ही वुड रिलैक्स, वो थोड़ा रिलैक्स करता, मतलब थोड़ा स्ट्रेच करता, इधर उधर अंगड़ाई लेता, into something like real naturalness, यानी जैसे कि बिल्कुल रियल लगे, स्वाभाविक लगे, लोगों को देखने में लगे ना कि भैया ये सिक्का उठाने आया था। And practically certain to his prey take things easily for a moment और सो। एंड प्रैक्टिकली सर्टेन, और पूरे व्यावहारिक रूप से निश्चय होकर, टू his pray, अपने शिकार के प्रति, जो सिक्का उठा रहा है उसके प्रति, टेक थिंग्स इजीली, चीजों को बड़े आराम से लेता, फॉर अ मोमेंट और सो, एक दो पल के लिए बड़ी राहत से वहाँ मजे से खड़ा रहता। ऑफन I am told, अक्सर मुझको बताया जाता है, the poor dupe, वो बेचारा जो बंदा है बेवकूफ जिसको बनाया जा रहा है, वुड, वो क्या करता, एट this point, इस पॉइंट पर आकर, इस बिंदु पर आकर, विसल द लेटेस्ट ट्यून, और फिर वो सीटी बजाता मजे से, द लेटेस्ट ट्यून जो बिल्कुल, अ, नई नई ट्यून होती थी, नया नया गाना कोई चल रहा होता था, उसकी धुन बजाता मजे से। Even now, however, he dared not abandon subterfuge of his prize. Were he seen to pick it up, might have to be surrendered or shared. काफी लंबा sentence. So the next move was to drop his handkerchief, the idea being to pick up both it and the sovereign together. तो अब क्या होता, इवन now अभी भी, हाउएवर किंतु, ही डेयर्ड not, उसके अंदर हिम्मत नहीं होती थी, अबेंडन छोड़ने की, सबटरफ्यूज अपने धोखे को, अपने छल को, और his prize और ना ही अपने उस प्राइज को यानी कि उस सिक्के को। Were he to, were he seen to pick it up, अ, कहीं ऐसा ना हो कि कोई उसको देख ले ये सिक्का उठाते हुए, तो वो क्या करता था, might have to be surrendered और शेयर्ड, अगर किसी ने देख लिया वो सिक्का तो माइट हैव, हो सकता था कि उसको वो सिक्का सरेंडर करना पड़ता, देना पड़ता, और शेयर्ड या फिर किसी के साथ बांटना पड़ता। तो इस बात से बचने के लिए सो द नेक्स्ट मूव, तो उसका जो अगला कदम होता था वॉज, वो क्या था, टू ड्रॉप his handkerchief, अपने रुमाल को गिराना उस सिक्के के ऊपर, द आइडिया बीइंग, और इरादा ये होता था टू पिक अप बोथ, कि रुमाल गिराया जाए और फिर दोनों चीजों को एक साथ उठाया जाए, अ, यानी रुमाल को भी एंड the sovereign, और उस सिक्के को भी टुगेदर, एक साथ।
सच एक्सप्लोजन ऑफ लाफ्टर, ऐसी हंसी का ठहाका, एज फॉलोड, जो कि उसके बाद आता था निकलकर, अपॉन हिज फेलियर, उसके असफल होने पर, क्योंकि सॉवरेन तो कील से ठुका हुआ है, उठना है नहीं वो, तो लोगों का हंसी का ठहाका आता था। टू do सो, यानी ऐसा करने में जब वो असफल होता था उस सिक्के को उठाने में, कैन आई एम इन्फॉर्म्ड, मुझे ऐसा बताया जाता है, रेयरली हैव बीन हर्ड, ऐसा ठहाका हंसी का मुश्किल से ही कभी किसी ने सुना होगा। सच वॉज द कॉन्स्पिरेसी, ऐसा षड्यंत्र होता था, ऑफ द नेल्ड सॉवरेन, उस कील से ठोके गए सिक्के का, विच जो कि नाउ एंड देन कभी कभी द विक्टिम जो शिकार होता था, shaking the chagrin from his would without shame himself join. तो वो जो शिकार होता था, शेकिंग माने दूर करते हुए, द चैग्रिन, चैग्रिन मतलब झेप होती है, शर्मिंदगी होती है, फ्रॉम हिज, अपनी शर्मिंदगी को एक साइड रख देता था, हटा देता था, और फिर क्या करता था, वुड विदाउट शेम, बिना किसी शर्म के, ज्वाइन हिमसेल्फ, खुद भी शामिल हो जाता था, एंड बिकम, और बन जाता था, अ डिलाइटेड स्पेक्टेटर, एक खुशी से मजे लेने वाला दर्शक, ऑफ हिज सक्सेसर्स ह्यूमिलिएशन, अपने बाद आने वाले व्यक्ति की शर्मिंदगी में, यानी खुद उन लोगों में शामिल हो जाता था जो तमाशबीन होते थे, और उसके बाद जो ऐसे शिकार आते थे जो उस सिक्के को उठाने की कोशिश करते थे, तो उनकी शर्मिंदगी में मजे लेने में खुद भी शामिल हो जाता था। कैन यू कंसीव, क्या आप सोच सकते हैं, of a more impish hoax, इससे और ज्यादा इम्पिश माने शरारत से भरा हुआ, शैतानी से भरा हुआ, होक्स माने छल, धोखा। क्या आप सोच सकते हैं और लोगों को ऐसे छलने का, ऐसे धोखा देने का, और ज्यादा शैतानी से भरा हुआ? But I should like to have witnessed it, और लेकिन मुझे बड़ा मज़ा आएगा अगर मैं ये देख पाऊँ। तो अगर आप सोच सकते हैं कि इससे भी ज़्यादा, अ, छलावा किया जा सकता है, लो-, लोगों का मजाक बनाया जा सकता है, तो ज़रा मुझे भी बताइएगा, मैं भी इसको देखना चाहूँगा। तो बड़ा अच्छा चैप्टर था, आपको अपने सारे सवालों का जवाब भी मिल गया होगा, है ना। अगर आप अच्छे से चैप्टर को पढ़ लेते हैं तो आप हर सवाल का जवाब दे सकते हैं उस चैप्टर पर पूछे जाने वाले क्वेश्चन का। तो ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूंगी। धन्यवाद।